हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि voter id card कैसे ऑनलाइन अप्लाई करते हैं। अगर आपके पास लैपटॉप है या फिर मोबाइल है, आप दोनों से कर सकते हैं और घर बैठे कर सकते हैं। इसमें आपको जीरो रुपया देना होगा, आपको कोई भी पैसा नहीं लगेगा अगर आप खुद से अप्लाई करते हैं, जो कि आज के युग में बहुत ज़्यादा ही आसानी हो गई है। आप घर बैठे बहुत ही आराम से कर सकते हैं। सबसे पहले मैं बताऊंगा कि आप अपना मोबाइल में है या फिर लैपटॉप में, गूगल को खोल लीजिए और यहाँ पर सर्च कीजिएगा voter ID card. Voter ID search कीजिएगा, आपको एक दिखेगा N V S P dot in का एक वेबसाइट दिखेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और यही एक ऑफिशियल वेबसाइट है जिसके ज़रिए आपको बनाना है। ऐसा नहीं कि आप किसी और वेबसाइट से बनाने लगे, ये आपका एक ऑफिशियल वेबसाइट है। इसका ऐसे हम लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे। तो आपको ऐसा खुलता है, यहाँ पर आपको दिख रहा है बहुत सारे चीज़, जैसे कि search in electoral roll, voter ID, voter portal. आपको वोटर पोर्टल पर क्लिक कर देना है। अगर आपके पास अगर अकाउंट ऑलरेडी बना हुआ है तो आप यहाँ पर मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालकर अकाउंट को साइन इन कर सकते हैं। अगर आपके पास अकाउंट नहीं बना है तो आप अपना क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर लीजिए। क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर लीजिएगा तो आपको यहाँ पर एक अपना यूनिक ईमेल आईडी डालना है। मतलब कि अगर आपने ईमेल आईडी से बनाया, एक ईमेल आईडी से अगर आप बना लिए हैं, अगर आप सोचेंगे कि आप मेरा उसी ईमेल आईडी से दूसरे किसी का भी बन जाए तो आपका फिर वो नहीं बन पाएगा। अगर आप चाहे तो ईमेल आईडी से भी बना सकते हैं अपना अकाउंट, और आप चाहे तो अपना केवल मोबाइल नंबर से ही बना सकते हैं। तो मैं बस मोबाइल नंबर से ही बना लेता हूँ और एक आपको ओटीपी जाएगा। सेंड ओटीपी पे क्लिक कीजिए, आपको उस नंबर पर एक ओटीपी आएगा। जो भी जो ओटीपी आएगा आप उस ओटीपी को आप अपने यहाँ पर डाल करके वेरीफाई कीजिए। यहाँ पर एक आपको एक कैप्चा डालना है, उस कैप्चा को आप डाल दीजिए। इस बस कैप्चा के बाद फिल करने के बाद आप क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद वेलकम बटन पर क्लिक करना है। आपके सामने एक डैशबोर्ड खुल जाएगा और आपके सामने एक जो है प्रोफाइल्स की डिटेल मांगी जाएगी, जैसे कि आपका अपना नाम डाल दीजिए और यहाँ पर आपको ईमेल आईडी भी है जो डाल लेना है। इसमें स्टेट चूज कर लेना है, यहाँ पे जेंडर चूज करके और सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। मेरा प्रोफाइल जो अपडेटेड हो चुका है। अब आता है कि अब आपका अगर करेक्शन है तो आप करेक्शन भी यहाँ से कर सकते हैं। आप डिलीट किसी voter id को करना चाहते हैं तो आप सारे यहाँ पर सुविधा आपको मिल जाती है। तो मैं एक न्यू voter id करने जा रहा हूँ अप्लाई, तो मैं जो है न्यू voter id रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर दूँगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सामने एक आएगा, ये कुछ अपना इंट्रोडक्शन के बाद आपको आता है लेट्स स्टार्ट पर आप क्लिक कर दीजिए।
आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इसे क्या आप पहली टाइम पर अप्लाई, पहली बार अप्लाई कर रहे हैं voter आईडी? तो जी हाँ, मैं जो हूँ पहली बार अप्लाई कर रहा हूँ। Yes I am applying for the first time. और आपको इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देना है। फिर आपसे पूछा जाता है क्या आप इंडिया के सिटीजन हैं, तो अगर हाँ तो यस। तो यहाँ पर है कि जैसे अगर आप इंडिया में रहते हुए सिटीजन हैं तो आप यस इस पर टिप सकते हैं। अगर आप इंडिया में कहीं और रह रहे हैं लेकिन आपके पास सिटीजन है तो आप ये बटन पर क्लिक कर सकते हैं। लेकिन हम इंडिया में रहते हुए सिटीजन हैं और यहाँ पर ही रह रहे हैं तो इस पर हम क्लिक कर देंगे और इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पर आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने के बाद आपसे मांगा जाता है date of birth. Date of birth जो है आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद आता है पैलेस ऑफ बर्थ, आपका जो है जो भी जो गांव का नाम है जो भी है आप उसका नाम डाल दें। उसके बाद आता है आपका स्टेट, आप स्टेट को भी चूज कर सकते हैं जैसे कि बिहार, तो हम बिहार से चूज करते हैं। और इसके बाद है डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट भी आप चूज कर लीजिए। इसके बाद आता है कि आपका जो है डेट ऑफ बर्थ के लिए सर्टिफिकेट आपको देना होगा। तो आप इसमें से आसानी से आप आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड भी चूज कर सकते हैं। अगर आप पासपोर्ट है तो पासपोर्ट, या फिर डीएल है तो डीएल, आप मार्कशीट वगैरह भी दे सकते हैं। इनमें से अगर कोई भी है तो आप किसी से किसी से भी कर सकते हैं। तो हम इसके लिए हम चूज करने वाले हैं आधार कार्ड, और हम आधार कार्ड के जरिए हम इसमें जो है वेरिफिकेशन करेंगे। इसमें हम आधार कार्ड डाल देंगे। और इसके बाद आता है कि अपलोड डॉक्यूमेंट रिलेवेंट जो डॉक्यूमेंट्स है आपको जो है अप्लाई करना है। अगर आपके पास डिजी लॉकर का अकाउंट है तो आप डिजी लॉकर से भी आप डायरेक्टली डाल सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन अगर आपके पास डिजी लॉकर का अकाउंट नहीं है तो आप यहाँ पर आपको फाइल अपलोड करना होगा। डिजी लॉकर एक बहुत अच्छी सेवाएं होती है जो एक गवर्नमेंट की है, इसलिए हम तो चाहते हैं कि आप ज़रूर से ज़रूर जो है डिजी लॉकर की सुविधाएँ प्राप्त करें। और इसके लिए हम आपको अगले वीडियो में बताने भी वाले हैं। इसके बाद आप सेलेक्ट फाइल पर क्लिक करके आप फाइल्स को अपने डाल लीजिए। और यहाँ पर ये मैंने कर चुका हूँ तो ये मैंने डाल लिया। ये देखिए मेरा जो है ये दोनों फ़ोटो दिख चुका है। अगर आप प्रीव्यू पर भी हम करके चेक कर सकते हैं कि हाँ मेरा सब कुछ सही गया है कि नहीं, तो ये सब कुछ सही है। और इसके बाद आप अपना डॉक्यूमेंट्स डालने के बाद डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब कुछ भरने के बाद आप save and next continue button पर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद आपका आता है प्रोफाइल पिक्चर। आप जैसा भी voter ID card पर जाते हैं प्रोफाइल पिक्चर, आप उस प्रोफाइल पिक्चर को डाल दीजिए। इसके बाद अपलोड बटन पर क्लिक कर लीजिए आप, तो आपका वेल डन, आपका फ़ोटो जो है अपलोड हो चुका है। इसके बाद आपका जो नाम है आप मिला लीजिए कि आपका नाम सब कुछ सही है या नहीं। आप हिंदी वाला नाम भी मिला लीजिए। और इसके बाद आता है क्या आप डिसेबिलिटी हैं, कुछ आपको प्रॉब्लम है, जैसे कि अगर सुनने में चाहे विजुअल देखने में अगर कोई प्रॉब्लम है तो मैंने नो बटन पर ऑलरेडी क्लिक है तो मैं यही क्लिक कर देता हूँ। सब कुछ चेक करने के बाद आपको फिर इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देना है।
एक है enter the voter ID number of the family member. अगर आपके पास किसी भी परिवार के जैसे माता पिता के अगर है आपके पास voter id का जो नंबर जो जो भी जो है आप उस नंबर को यहाँ पर डाल दीजिए, ताकि आपका जो voter id card होगा इससे कि आपका घर की वजह घर से आपका लिंक्ड हो जाएगा। आप हमको यहाँ पर enter the name of relative, आपका रिलेटिव का नाम लिख देना है। आप यहाँ पर रिलेशन का टाइप डालना है आपको कि आपके ये कौन है जिसका आपने फिलअप किया है, तो ये मतलब फादर मदर हस्बैंड जो भी है आप डाल सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट बटन पर आपको फिर से वापस कंटिन्यू करना है सब कुछ चेक करने के बाद। अब आपका आता है कि आपका जो घर है वहाँ पर आप कहाँ पर रह रहे हैं उसका आपको नंबर डालना होगा। घर नंबर डाल दीजिए, आपका जो लोकेलिटी का डाल दीजिए, आपका जो भी जो पोस्ट ऑफिस है आप पोस्ट ऑफिस को डाल दीजिए अपना। आपका किस एरिया कैसा टाइप है, अगर सिटी में रहते हैं, विलेज में है या आपका फिर टाउन में रहते हैं, तो आप जिसके हिसाब से आप चूज कर लीजिए। हाउस नंबर, स्ट्रीट और पोस्ट ऑफिस और विलेज सभी कुछ डालने के बाद आप यहाँ पर मैनुअली चाहे तो आप अपना जो है कंस्टिट्यूंसी को सेट कर सकते हैं, या तो फिर आप मैप के ज़रिए भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर मैनुअली कर रहा हूँ। आप यहाँ पर मैनुअली के लिए आपको बस जस्ट आपको डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेना है और स्टेट चूज करना कर लेना है। यहाँ पर आपका असेंबली कंस्टिट्यूंसी कौन सी है, आप आपका कौन सा क्षेत्र विधानसभा पड़ता है, तो आप वो चुन सकते हैं। आपको एक एड्रेस का प्रूफ देना होगा, तो आप इसके लिए जो है आप पासबुक बैंक का खाता वगैरह भी डाल सकते हैं। देखिए मैंने बैंक का खाता भी डाल दिया और ये सब कुछ चेक करने के बाद पूरा आप मिलाते जाइए ताकि कोई गलत ना हो और आपको सुधार की ज़्यादा ज़रूरत भाग दौड़ ना करना पड़े। वो लिखता है कि आप कब से यहाँ पर रह रहे हैं इस इस जगह पर, तो आप अगर जिस डेट से भी रह रहे हैं तो आप उस डेट को डाल दीजिए। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू बटन पर वापस से क्लिक कर लीजिए। आपका सब कुछ फिलअप हो चुका है। आप दोबारा से एक बार चेक कर लीजिए, यहाँ पर आपको कोई फॉर्म में कोई गलती तो नहीं है, आपने जो भी जो भरा है सब कुछ आपको चेक कर लेना है। अगर आपको लगता है कि सब कुछ इसमें गलत है तो आप वापस से एडिट फॉर्म पर जा कर के आप एडिट कर सकते हैं पीछे जा कर के। अगर आपको लगता है कि सब कुछ भरा हुआ सही है तो आप अपना सबमिट बटन पर यहाँ पर क्लिक कर लीजिए। आपका आ गया congratulation Ravi Ranjan, you have to submitted your application for the new voter ID registration successful. अब आपका हो चुका है, आपको एक रेफरेंस आईडी ही मिल गया है। आप इस रेफरेंस आईडी की मदद से आप अपने voter id के स्टेटस को भी आप चेक कर सकते हैं इसके वेबसाइट पर जा करके कि हमारा कहाँ पर पहुँचा हुआ है और कहाँ पर फंसा हुआ है। आप जो भी जानकारी जानना चाहते हैं आप इस रेफरेंस आईडी की मदद से आप आसानी से जान सकते हैं।